हलो दोस्तों आज बनाएंगे ब्रत के लिए बहुत ही टेस्टी और इजी रेसिपी वीडियो को पूरा देखिएगा रेसिपी जरूर पसंद आएगी और मुझे सपोर्ट करने के लिए प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा इसके इक बाउल में डालेंगे अभि इसको दो बार पानी से अच्छे से धूर लिया है इसमे जो थोड़ी बहुत धूल रही होगे इसमें सब्सक्राइब को नीकल अच्छे से साप हो गया है अभिश्यियो के लिए अद शोड़ तो और जैंशे की तरब बाकी कीकी तयारी करने हैं अब गयास में कड़ा ही रखेंगे अब इसको आन कर लेते हैं गयास को मीडियम फ्लेम में कर लेंगे अब इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून घी अब सबस्ते पहले इसमें मुण फली भून लेते हैं, यह एक चौथा 1 कप मैंने मुण फली लिए, इसको इसमें डाल के भून लेए, इसको लगातार चलाते रहेंगे, बिससे अच्छे से भून जाए, इसको ज्यादा नहीं भूनना है, क्योट दो मिनट भूनना है, इसका क जीरा और एक आलू मेंने लिया है इनको ऐसे टुकड़ों में काट लिया है देखिए इनको भीसी में डाल के भून लेते हैं आलू को जब भीसी से भून जाएंगे तो बहुत असा प्रेस्ट आता है ब्रत में जितने नास्ते बनते हैं उसके सब से आसान है खीटड़ी बनान दुझाएं द्रक का टुकड़ा अधा इंज आधा इंच आध्रक का टुकड़ा था इसको मैंने ग्रेट कर लिया है अग अब ते असारी चिज़ें इसे जह भूण गई है अब इसमें डाल देंगे साबु दाने यह जो मैंने धूल रखा था इसको डाल देते हैं अब अब दो मिनट हो गया है साबु दाना भी अच्छे से भून गया है बहुत अच्छी कुछ भूआ रही देशीगी कि खाने कंबन करने लगा अब इसमें पानी डाल देते हैं कि अब इसमें दो ग्लास पानी डाल देंगे अब आप सोच रहेंगे इतना सारा पानी तो यह ग्रेवी वैली खिचडी बनेगी इसमें थोड़ा पानी ज्यादा डालना जरूरी है और अभी पक भी जाएगा तो कम हो जाएगा अब बहुत अच्छी खिचडी बनेगी अब इसमें डाल देते हैं नमक यह ब्रत वाला नमक म्यों धाल का 1-1 श्पून ढाल देते हैं अब इसको अच्छे से मीक्स कर देते हैं अब नमक भी आछे से मीकस हो गया है गयस जीकेफेब subscription में करें के इसको ढाग देंगे इसमें ड़कोष दे को और फिरें यह को और माद यह परके exist कि अब इसको एक लो फ्लेम में कर देंगे यह मैंने दो टमाटा लिये हैं, मीडियम साइज के, इनको थोड़ा बड़े टुकणों में काट लिया है, इसको डाल लेंगे, आप अगर टमाटा ना खाते हों, तो इनको हटा सकते हैं, इसकी जगे आप नीमू का रज डाल सकते हैं, थोड़ा सक खटा हो जाएगा, तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब अच्छे से मिक्स हो गया है, अब इसमें डाल देंगे धनिया के पत्ते, थोड़े से, जितना आपको पसंद हो, इनको भी मिला लेते हैं, अब धनिया के पत्ते भी अच्छे से मिक्स हो गई है, यह देखे काफी गाड़ा हो गया है, ले कितनी अच्छी खिचड़ी बन गई बहुत हेल्दी खिचड़ी है यह देखे इसका टेक्सर इसको आलू दबा की ज़रूर देख लीजिए कि पका है कि नहीं ऐसे करके यह देखिए पग गया है अब एक बार बाराबर से अच्छी से चला देए टमाटर भी साफ्ट हो गए है यह देखे कितनी अच्छी खिचड़ी बनी है अब गया इसको आफ कर देते हैं अब इसको पांच मिनट तक इसी तरह धका रहने देंगे यह थंड़ा हो जाएगा उसके बाद सर्व करेंगे पांच मिनट हो गए है अब खिचड़ी थोड़ी थंड़ी हो गई है इसको देख लेते हैं यह देखे गाड़ी भी हो गई है अब इसको सर्व कर लेंगे पूरी तरह से थंड़ी नहीं करना है बस थोड़ी थंड़ी करना था यह हेल्दी खिचड़ी बनके तयार है आप ल